से एक टापिक स्टार्ट करने वाले हैं C4 पोटोसेंटेसिस के बारे में C4 पोटोसेंटेसिस का दूसरा नाम है हैट स्टेक पाथवे भी इसको कहा जाता है क्योंकि इन लोगों ने इनकी क्या की थी इन डिस्कावरी कराई थी यहां पर जो पहला प्रोड़क्ट बनता है इस प्रोसेज में वह असल में पोर कार्वन कंपाउंड ही होता है और इसी फोर कार्वन कंपाउंड होने की वज़ा से इसको क्या कहा जाता है यह सी फोर पोटोसेंथिस कहा जाता है यह सी फोर पोटोसेंथिस कहां पर होता है ग्रासेज में होता है मेर्स में स्पाइलिच में और शूगर कैन में यह सी फोर पोटोसेंथिस होती है अब मसला यह है कि यह C3 photosynthesis, C2 photosynthesis के बज़ाए अब यहाँ पर यह C4 photosynthesis क्यों हो रही है यह main question है इसमें main question इसमें इसलिए है कि ताकि यह किस से बचना चाहता है पोटो रिस्पाइरेशन से अड़ापेशन से बचने के लिए यह क्या कर लेता है क्योंकि C4 photosynthesis जो है वो तीन अर्गेनलीज में होता है वो टाइमिंग कंज्यूमेंगे उसमें तीन अर्गेनलीज की इनवाल्मेंट जो है वो शामिल है तो इस पोटो रिस्पाइरेशन से बचने के लिए क्या है C4 photosynthesis होती है अब यह C4 photosynthesis जब होगी ना तो उसके लिए भी कुछ adaptation कुछ चीज़े जो है वो चाहिए पहला चीज जो है वो डाइमार्पिक क्लॉरोप्लास्ट है टू शेप का है एक को कहा जाता है ग्रेनल क्लॉरोप्लास्ट और दूसरे को कहा जाता है क्या एक ग्रेनल क्लॉरोप्लास्ट ग्रेनल क्लॉरोप्लास्ट हम इसको कहते हैं हमने इस तरह से पढ़ा है कि यह क्या है ये हमारे पास डबल मेंब्रेन बाॉर्डन क्लोरोप्लास्ट है और इसमें इस तरह से क्या है ग्रेनम मौजूद है जब ग्रेनम मौजूद होगा तो ऐसे क्लोरोप्लास्ट को क्या कहा जाता है ग्रेनल क्लोरोप्लास्ट लेकिन दूसरा क्लोरोप्लास्ट ये है हमारे पास लेकिन इसमें ग्रैनल मुझूद नहीं है सिल्प और सिल्प स्ट्रोमा है तो इसको क्या कहा जाता है एग्रैनल क्लोरोप्लास्ट अब ये 3 पोटोसेंटिस किसमें होगी ग्रैनल क्लोरोप्लास्ट में और C4 protocenthesis होगी किसमें एग रेनल क्लोरोप्लास में एग तो हमें यह वाली क्लोरोप्लास चाहिए इस C4 protocenthesis के लिए दूसरी चाहिए क्या क्रेंस इनाटमी क्रेंस एक साइंटेस्टा उसमें यह चीज डिसकोड की थी अगर यहां पर आप लोगते हैं तो मैंने लीप का internal structure ड्रा किया हुआ है internal structure में अगर construction structure में यह जो outer layer है इसको क्या कहा जाता है epidermis और epidermis में यहां पर हमारे पास modified epidermal cells है epidermis cells है जिसको क्या कहा जाता है guard cells इसको कहते हैं और guard cells जो हैं और यहां पर एक और मुझूद है जिसको क्या कहा जाता है स्टॉमा सिंगुलर को स्टॉमा और फ्लॉरलीस का क्या है स्टॉमेटा है अब यहां पर इसके बाद कुम से cells है epidermis cells के नीचे मेज़ोपेल cells है और मेज़ोपेल cells के नीचे क्या है बंडल शीर्ट से अब यह बंडल शीर्ट जो है वो हर प्लांट में आप लोगों को नजर नहीं आएंगे बलके इन ग्रास शुगर केंज में आप लोगों को क्या होंगे नजर आएंगे अब अगर देखा जाए तो यहां पर हमारे पास क्या चीज मुझूद है कार्बन डाइकसाइड है वो अंदर की तरफ चला जाएगा पिर गीशिस एक्सचेंज होगी वो चीज़े हमने बार पर की हुई है अब यहां पर कर लेते हैं यह कार्बन डाइकसाइड है यह अब बहुत ज्यादा वीक एसड़ है और यह बहुत ज़्द ही और टूट जाता है एक तो सीओ जाता है एच तो त्री प्लस एच पासडियो में यही एच तो त्री जो है वो यहां पर आएगा पहले से मौझूद पास्टो पिनोल पाइरोइक एसड होगा जो कितने कार्ब तरफ और इस पास कितने कारवन और हो जाता है पॉर कारवन तृक तिं यह ओगाए और एक यह और एक यह आ बन्या यह यह खेस्ट हो जाहिए चार सेट खालाइगे चार शोल यह pleasing और अब i Ю कि मेरे पास क्वारीन प्रोंट एक्साइट विद्धे। पहले मेजोपेल कसल होंगे और पिर इसके बाद क्या आएंगे बंडल शीट अब यहीं मेले कसल जो है वो क्या करेगा इसी मेजोपेल सल से कहां पर चले जाएंगे बंडल शीट में यह कौन से वाले सिल्स है बंडल शीट बंदल शिर्ट में चले जाएंगे अब यह फोर कार्बन कंपाउंड है अब यह फोर कार्बन कंपाउंड जो है यह क्या हो जाएगा मैनिक एसद यह तूट जाएगा और इससे निकल जाएगा क्या कार्बन डाइकसाइड और एक इससे निकलेगा क्या पाइरोएट या पाइ अब यही कार्वन डाइकसायड आज निकलेगा तो यहां पर हमारे पास क्या है ? रोबिस्को एंजयम मुझूद है और रोबिस्को के बारे में हमने यह पड़ा हुआ है कि जब ऑकसीजन की अबंडंस ज्यादा होगी तो पिर क्या स्टाट होगा पोटोरिस्पाइशन लेकिन जब oxygen की abundance क्या होगी कम होगी और carbon dioxide की abundance ज्यादा होगी तो फिर यहाँ पर एक compound बनता है जिसको क्या कहा जाता है P.G.A.L. पास्पोग्लेस्रेक एसेड और as a result यहाँ पर एक cycle start हो जाता है जिसको क्या कहते हैं Kelvin cycle और Kelvin cycle में हमारे पास एक glucose molecule जो है वो बन जाएगा अब यहाँ पर फिर से ओनार्मल पोटोसेंथिस जो है वो start हो जाएगी असल में पोटोसेंथिस का काम यह है क्योंकि यहाँ पर minic acid से क्या देना है कारपन डाइकसाइड देना है किस चीज़ को bundle sheet को ताकि यह क्या कर ले यह कारपन डाइकसाइड देने के बाद यहाँ पर केल्वन cycle जो है वो जायरी रहे और as a result यहाँ पर क्या बन जाए ग्लुकोज मालेक्यूल जो है वो बन जाए अब रहे गई बात किस चीज़ की इस पाईरोईकेसिड की बात रहे गई गई ना तो यह पाईरोईकेसिड ज यहाँ पर क्या बन जाएगा और पर पिनोर पाईरोईट पिर से बन जाएगा और पिर से यही cycle जो है वो दुबारा चलता रहेगा तो आप लोगों ने देख लिया कि यहाँ पर यह कारपन डाइकसाइड जो है वो एक यहाँ और तीन यहाँ और इस रिज़ट हमारे पास क बन जाते हैं चार कारवन डाइकसाइड चार कारवन कांपाउंड जो है वो बन गए अब अगर देखा जाए तो यह प्रॉस जो है वो पोटो रिस्पाइरेशन के मकाबले में क्या है शाट है यह टाइमिंग कंज्यूमिंग नहीं और इस रिज़ट हमें बहुत जल्द ही क जाता है कार्वन डाइकसाइड दे लेता है फार्द किल मौन साइकल लेकिंवन जाता है के साथ में तीन और GENERRIES जो है वो INVOLT होते हैं और वहां पर भी GLUCOSE MALEKULE जो है वो इस्तेमाल होता है लेकिन यहां पर यह होगा कि यहां पर वह आसानी से कम तो वक्त में यह हमें कार्बन डाइकसाइड दे दे देगा और कार्बन डाइकसाइड देने के बाद ही क्या करेगा पोटो रिस्पायरे, सॉरी, यह हमें कार्बन डाइकसाइड दे देगा और इस रिजर्ट केलवन साइकल जो है, वो केरी हो जाएगा तो डियर स्टूड़न्स आप लोगों ने देख लिया कि C4 पोटो सेंथिस का में मकसद यह है ताकि वो किस से बचा जा सके, पोटो रिस्पायरेशन से बचा जा सके और हमें जल से जल ग्लुकोज मालिक्यूल जो है वो दे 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 तो यह ता अबाट दे C4 पोटो सेंथिस, तेंक यू